नमस्कार दोस्तों, आज पर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो वीडियो है वो Study in Slovakia उसके बारे में रहेगी, ब्राटिस्लावा जिसकी कैपिटल है। तो मैंने कुछ दिन पहले स्लोवेनिया की भी वीडियो बनाई थी, तो Slovakia की भी कंप्रहेंसिव वीडियोस भी मेरे चैनल के ऊपर हैं। मैंने I think सात आठ वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर डाली हुई हैं, वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे जिन बच्चों ने अक्टूबर में इस इनटेक में Slovakia में जाना है, उनके सबके एडमिशन्स आ चुके हैं, फ़ीसें ट्रांसफ़र कर दी हुई हैं, इवन उनकी वीज़ा अपॉइंटमेंट भी हमने रिस्पेक्टिव एम्बेसी जो दिल्ली के अंदर है वहाँ से भी ले ली हुई है। ब्राटिस्लावा इसकी कैपिटल है। अभी इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। इस कंट्री को हम पिछले दो साल से डील करते आ रहे हैं। हर time they are changing something, her time कुछ ना कुछ न्यू चेंजेस ले आते हैं। तो यहाँ का जो प्रोसेस है that is very very rigid है, कोई ईजी प्रोसेस नहीं है यहाँ का एडमिशन का और वीज़ा का भी। तो उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं उसके बारे में हम जनरली डिस्कस करेंगे। वहाँ पर जो हमारी यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ इकोनॉमिक्स ब्राटिस्लावा, इसमें हम बच्चों के प्रोसेस करते हैं। टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ कोसिक करके हैं और कॉम्युनस यूनिवर्सिटी है जो कॉम्युनस यूनिवर्सिटी ब्राटिस्लावा में है। ये तीन यूनिवर्सिटीज़ में we are processing the admissions of our international students. इन तीनों यूनिवर्सिटीज़ में हमारे इंडियन स्टूडेंट्स ही नहीं है हमारे थ्रू प्रोसेस हुए। मेरे पास दो तीन पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी प्रोसेस हैं, नेपाली भी स्टूडेंट प्रोसेस है, बांग्लादेशी भी है, श्रीलंका का भी एक स्टूडेंट है। इस यूनिवर्सिटी में मैं प्रोसेस किए हैं। तो यहाँ पर भी एडमिशन्स के लिए क्या प्रोसेस है, अगर आपने एडमिशन लेना है बैचलर में किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो यहाँ पर जो मैक्सिमम प्रोग्राम है उसमें बच्चों का ऑनलाइन एमसीक्यू टेस्ट लेती हैं ये यूनिवर्सिटीज़, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ सिर्फ बच्चे की Skype Skype interview के ऊपर एडमिशन्स दे देती है। मतलब अगर मैं स्लोवेनिया की बात करूं, स्लोवेनिया में आपको विदाउट एनी एंट्रेंस एग्ज़ाम और विदाउट एनी interview एडमिशन्स मिल सकता है नब्बे से पचानवे परसेंट। लेकिन यहाँ पर नब्बे परसेंट आपको एडमिशन्स एमसीक्यू क्वेश्चंस के थ्रू है, जहाँ आपकी Skype interview के थ्रू है अगर आपने बैचलर के लिए जाना है। तो मास्टर के लिए जो मैक्सिमम एडमिशन्स हैं यहाँ की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर वो on the basis of your previous study जो आपने बैचलर की हुई है उसके अंदर परसेंटेज क्या है, on that basis they are giving the admissions. सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है कि यहाँ पर आपको जो ट्यूशन फीस है वो 1500 यूरो से लेकर 3000 यूरो के बीच की मिलेगी। This is very very interesting thing है, इसको इनकैश करना चाहिए इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को। इवन शेंगन कंट्री है और बेस्ट यूनिवर्सिटी है, चाहे मैं ब्राटिस्लावा यूनिवर्सिटी की बात करूं, चाहे मैं कॉम्युनिस्ट यूनिवर्सिटी की बात करूं, आप इस यूनिवर्सिटीज़ को गूगल में डालकर देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि इनकी क्या रैंकिंग है, यहाँ पर क्या क्या फैकल्टीज़ हैं। हर एक फैकल्टीज़ में एडमिशन्स मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ का जो स्टाफ है दे आर वेरी लेजी, छुट्टियों पे रहता है। यूनिवर्सिटीज़ जो रिप्लाई करती है मतलब उसमें लिंगर ऑन करती हैं रिप्लाई के लिए।
और प्रोसेस बहुत रिजिड है। रिजिड क्या है कि अभी एडमिशन के बाद आपका इनरोलमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इनरोलमेंट तब हो पाएगा कि अगर आपने अपने अकेडमी को रिकॉग्नाइज़ करवाया होगा, और रिकॉग्नाइज़ तब करवा सकते हैं अगर आप इनसाइड Slovakia के अंदर हैं। अभी कुछ यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पर बच्चे का रिकॉग्नाइजेशन प्रोसेस अपने लेवल पर करती हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ कहती है बच्चा अपने लेवल पर करें, तो कंफ्यूज रहते हैं बच्चे भी। एक या दो फाइलें मैंने ऑलरेडी सक्सेसफुली सबमिशन भी करवा दी हैं यहाँ की एम्बेसी के अंदर स्टूडेंट वीज़ा के लिए। उसमें क्या पूछा गया बच्चे से, क्या interview में पूछा जाता है, कौन से डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट हैं, ये सारे का सारा एक्सपीरियंस हमें हो चुका है। पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट कितना इंपॉर्टेंट है, उसकी ट्रांसलेशन चाहिए या नहीं चाहिए, आपके बैंक सर्टिफिकेटों की ट्रांसलेशन चाहिए या नहीं चाहिए, आपने जो एफिडेविट ऑफ सपोर्ट लगाना है उसकी ट्रांसलेशन चाहिए या आपके एकेडमिक डॉक्यूमेंटों की ट्रांसलेशन चाहिए या नहीं चाहिए, आपके पासपोर्ट की ट्रांसलेशन चाहिए या नहीं चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब आपने Slovakia का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करना है। और हम सारे इस प्रोसेस के थ्रू गो थ्रू हो चुके हैं। बच्चों को मैंने बैचलर में हर एक स्ट्रीम में एडमिशन्स दिलवाया है, मास्टर में हर एक स्ट्रीम में एडमिशन्स दिलवाया है, और अभी एक दो बच्चों को मैंने फिर बताया सक्सेसफुली फाइलें सबमिशंस करवा दी हैं, और बच्चों की जिनके सबके एडमिशन्स आए हुए थे आठ दस स्टूडेंट्स के, सबकी हमने वीज़ा अपॉइंटमेंट भी एम्बेसी से ले ली हुई है और बहुत जल्द उनकी भी सबमिशंस हम एम्बेसीज में करवाएंगे। तो अगर आपने Slovakia में इकोनॉमिकल पढ़ने के लिए जाना है, आपका बजट बहुत कम है, आप एक अच्छी कंट्री ढूंढ रहे हैं, तो इसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती हैं। इन दोनों कंट्री में, चाहे मैं स्लोवेनिया की बात करूं चाहे Slovakia की बात करूं, एक ही मेजर इनटेक रहता है। मैंने आज वीडियो डाल दिया, अभी कल आप मुझे चैटिंग करना स्टार्ट कर देंगे, सर मेरी हेल्प करिए, सर मैंने जहाँ जाना जहाँ की फ़ीस बहुत कम है, जाना है तो इनके जो एडमिशन है फरवरी और मार्च में खुल जाते हैं, नेक्स्ट ईयर 2023 में खुल जाएंगे, और सितंबर अक्टूबर में इन्हीं दिनों में आप जा पाएंगे। आ, तो उसमें हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन प्रोफाइल बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपके परसेंटेज बहुत इंपॉर्टेंट है। Slovakia के अंदर, स्लोवेनिया में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना Slovakia के अंदर इंपॉर्टेंट है। इवन आपका Slovakia स्लोवेनिया से ऑलरेडी एडमिशन आपने अपने लेवल पर अरेंज कर लिया है, कोई वीज़ा में असिस्टेंस चाहते हैं, हेल्प चाहते हैं, जहाँ पे असिस्टेंट और हेल्प की मैं बात करता हूँ तो वो पेड है, this is not a free of cost. Videos हमारी फ्री है, देखिए जितनी देखनी है। अभी लोग मुझे फ़ोन करके Whatsapp पर डालते हैं, सर आप वीडियो में कहते हैं कि हम हेल्प करेंगे, तो हेल्प करेंगे, that is the paid service. तो ये नहीं है कि मैं अभी वीडियो बना दी है, वीडियो इतनी इन्फॉर्मेटिव बनाई है तो अभी काम है वो भी फ्री होगा, वो फ्री नहीं है, वो पेड है, तभी हमें संपर्क करें अगर सीरियस है। अदर मैंने फिर बता दिया, नंबर ऑफ कंसल्टेंट है मार्केट के अंदर जो हमारी जैसी मेहनत करते हैं तो उनके थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं, जिनको हमारे जैसा नॉलेज है, जो हमारे जैसी इन्फॉर्मेशन अपने Social Media के ऊपर डालते हैं, जो ओपनली फैक्ट बताते हैं, उनके थ्रू अप्लाई करने की कोशिश करें।
और मैं कहता हूँ नब्बे परसेंट कंसल्टेंटों को उनकी यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन प्रोसेस, वीज़ा प्रोसेस के बारे में नहीं मालूम होगा, प्रोग्रामों के बारे में मालूम नहीं होगा। तो हम हंड्रेड कंट्रीज़ को अगर डील करते हैं तो उनके ऊपर डे एंड नाइट पढ़ते हैं, तभी हम पैसे मांगते हैं आपसे कि ये हमारी पेड सर्विसेज हैं। और हवा में कोई चीज़ नहीं है यहाँ पे, सारी चीज़ें जो उनके पैरामीटर हैं, जो उनकी टर्म्स हैं, उनके अकॉर्डिंग ही हम आ, करते हैं। तो अभी ये है कि अगर आपने इन कंट्रीज़ में पढ़ने के लिए जाना है Slovakia में, तो आपको आज से ही प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। आप हमें अपने डॉक्यूमेंट बताएं क्या है, आपको मैं रिकमेंड करूंगा आईएलटीएस करना है या नहीं करना है, फंडों को किस वे से आपने मेंटेन करना है, ये सारे के सारे टिप्स कौन बता सकता है जिनको इन कंट्रीज़ के बारे में टेक्निकल नॉलेज है। Crown Immigration इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो डेली अपने Social Media पर डालती रहती हैं और आप चाहते हैं जब भी वीडियो हम अपने Social Media पर डालें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए, तो आपको हमारे जितने भी Social Media इनको इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.